हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। पहला क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन राजस्थान लोक सेवा आयोग के सचिव एवं अध्यक्ष दोनों रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा एन के बैरवा। अगला, निम्नांकित में से कौन राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे? ऑप्शन एक है जस्टिस एन के जैन रहे हैं, और जस्टिस प्रकाश टाटिया भी, और जस्टिस जगत सिंह ये नहीं रहे, और जस्टिस एस सगीर अहमद ये भी रहे हैं। अगला, निम्नांकित में से किस मुख्यमंत्री के त्यागपत्र देने के पश्चात बरकतुल्ला खां को राजस्थान मुख्यमंत्री राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा मोहनलाल सुखाड़िया के त्यागपत्र के बाद। नेक्स्ट, राजस्थान के किस मुख्यमंत्री की काम चलाओ सरकार यानी केयर टेकर गवर्नमेंट के विरुद्ध विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा टीकाराम पालीवाल के टाइम। नेक्स्ट, राज्य मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा राज्यपाल द्वारा। राजस्थान लोक सेवा गारंटी डिलीवरी अधिनियम के संबंध में क्या सही नहीं है? ऑप्शन एक है, प्रारंभ में अधिनियम में पंद्रह विभागों की 108 सेवाओं को शामिल किया गया था, सही है। सरकार ने सेवाओं प्रदान नहीं करने पर उसमें देरी होने पर जुर्माने का प्रावधान भी किया है, ये भी सही है। और नियत समय सीमा की गणना करते समय अवकाशों को शामिल नहीं किया जाएगा, ये भी सही है। और प्रथम अपील और द्वितीय अपील तथा पुनर्निरीक्षण आवेदन के साथ पीएचडी होगी, ये गलत है। निम्नांकित में से कौन सी राज्यपाल के पद की शर्तें हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा, यानी वह संसद के किसी सदन या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा और वह अन्य कोई लाभ पद धारण नहीं करेगा। यह राज्यपाल के पद की शर्तें हैं। नेक्स्ट, अनुच्छेद चालीस के अनुसार राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाए और उनकी उनको ऐसी शक्तियाँ प्रदान प्राधिकार प्रदान कर, करेगा जिन्हें योग्य बनाने के लिए आवश्यक है। तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने के लिए। नेक्स्ट, राजस्थान पंचायती राज व्यवस्था के शासन प्रणाली की व्यवस्था क्या है? तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा ग्राम और खंड और जिला स्तर का स्थानीय शासन स्वशासन का त्रिस्तरीय। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन राज्य विधानसभा के साधारण निर्वाचन की अधिसूचना जारी करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से हो जाएगा राज्यपाल। नेक्स्ट, राज्य राज, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया जा सकता है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा किसी उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। राजस्थान लोकायुक्त के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो कथन एक है, राजस्थान के मुख्यमंत्री लोकायुक्त क्षेत्राधिकार से बाहर हैं, ये सही है। और महाले महालेखाकार राजस्थान लोकायुक्त के क्षेत्राधिकार से बाहर हैं, ये भी सही है। और राजस्थान राज्य विधानसभा सचिवालय के अधिकारी व कर्मचारी लोकायुक्त के क्षेत्राधिकार से बाहर हैं, ये भी सही है। यानी तीनों कथन सही है। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यपाल का पद सही है और अनुच्छेद एक सौ छप्पन में राज्यपाल की पदावधि ये भी सही है और अनुच्छेद एक सौ चौवन में राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति ये भी सही है और अनुच्छेद एक सौ पचपन में राज्यपाल का पद से ये गलत है। नेक्स्ट, राजस्थान में राजस्थान के निम्नांकित राज्यपालों में से कौन हिंदुस्तान एरोमेटिक एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष रह चुके हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा ओपी मेहरा। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा राजस्थान में राजप्रमुख संस्था को समाप्त कर दिया गया? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से हो जाएगा सातवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। नेक्स्ट, वर्ष 2020 में राजस्थान के राज्यपाल ने कितने अध्यादेश प्रख्यात प्रख्यापित किए हैं, जारी किए हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से हो जाएगा आठ। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन तीन या तीन से अधिक बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा भैरव सिंह शेखावत, मोहनलाल सुखाड़िया और हरिदेव जोशी। नेक्स्ट, राजस्थान के राज्य के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश और राज्य के राज्यपाल के साथ परामर्श कर राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट, निम्नांकित में किस तारीख को राजस्थान उच्च न्यायालय के नियमन उन्नीस सौ बावन प्रभावी हुए? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से हो जाएगा एक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन से। नेक्स्ट, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की किस धारा के अंतर्गत राजस्थान के लोक अधिकारी पर राजस्थान राज्य सूचना आयोग आदेश बाध्यकारी होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा धारा उन्नीस के सबक्लॉज सात में।
नेक्स्ट, राजस्थान मानवाधिकार आयोग के कार्य क्षेत्र के सभी प्रकार के वे मानव अधिकार आते हैं जो शामिल यानी सम्मिलित हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा, यानी चार से हो जाएगा तीनों, नागरिक एवं राजनीतिक अधिकार और आर्थिक अधिकार और सामाजिक एवं सांस्कृतिक अधिकार। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन राजस्थान के मुख्य सचिव रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर यानी वी नारायण भी रहे और किशनपुरी भी रहे और सांवलदान उज्ज्वल ये भी रहे, बाकी मेघराज कल्ला नहीं रहे। नेक्स्ट, राजस्थान विधानसभा के संबंध में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका ऑप्शन नंबर यानी उन्नीस सौ बावन में राजस्थान विधानसभा की कुल सदस्यों की संख्या एक सौ साठ थी, यह सही है। और राजस्थान विधानसभा में प्रक्रिया व कार्य संचालन के नियम पहली बार उन्नीस सौ छप्पन में निर्मित किए गए, ये भी सही है। और राजस्थान विधानसभा की अट्ठारह स्थायी समिति जिसमें से आठ भी संबंधित है, ये गलत है। नेक्स्ट, निम्न निम्न में से राजस्थान के प्रथम महिला राज्यसभा सदस्य थी, तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा श्रीमती शारदा भार्गव। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य सूचना आयोग सूचना नहीं देने पर अधिकतम कितनी राशि का जुर्माना आरोपित कर सकता है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा पच्चीस हज़ार का। नेक्स्ट, राजस्थान के उप मुख्यमंत्रियों के बारे में कौन सी जोड़ी सही है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा कमला बेनीवाल और सचिन पायलट। नेक्स्ट, भारत के संविधान का कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम राजस्थान के मंत्रिपरिषद का आकार को सीमित करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा संविधान संशोधन इक्यानवा संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो दो सौ तिरालीस आर में नगर पालिकाओं की संरचना का उल्लेख है, यह सही है। और दो सौ तिरालीस एस में वार्ड समितियों का गठन की संरचना, यह भी सही है। और दो सौ तिरालीस जेड ई में महानगर योजना समिति का गठन, ये भी सही है। और दो सौ तिरालीस जेड सी जिला आयोजन समिति का गठन, ये गलत है, क्योंकि जिला आयोजन समिति का गठन दो सौ तिरालीस जेड डी में यानी सी की जगह डी आएगा। नेक्स्ट, राजस्थान उच्च न्यायालय का उद्घाटन राजप्रमुख सवाई मानसिंह द्वारा किया गया था, तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष को चिन्हित कीजिए जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश भी रहे हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा सैयद सगीर अहमद। नेक्स्ट, विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत के कारण राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ को। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की चयन समिति में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं होता? तो इसका ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा राज्यपाल।
नेक्स्ट, वर्तमान में राजस्थान उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा पचास। नेक्स्ट, कथन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। कथन एक है, राजस्थान का महाधिवक्ता कार्य का कार्यालय राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार राजस्थान राज्य के गठन पर अस्तित्व में आया, सही है। और जी जी सी कासनीवाली राज, कासलीवाल राजस्थान के प्रथम महाधिवक्ता बने थे, ये भी सही है। नेक्स्ट, यदि राजस्थान लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या सदस्य इस्तीफा देना चाहता है तो वह अपना त्यागपत्र किसे देगा? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा राज्यपाल को। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य के मंत्रियों की नियुक्ति, कार्यकाल, जिम्मेदारी, योग्यता और वेतन और भत्तों से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। नेक्स्ट, राजस्थान में कितने विधान राजस्थान में कितने विधानसभा चुनाव क्षेत्र क्रमशः अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए उम्मीदवारों के लिए आरक्षित है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा चौंतीस सौ एस सी के लिए और पच्चीस एस टी के लिए। नेक्स्ट, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के आयोजन और क्रियान्वयन के लिए कौन जवाबदार है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा ग्राम पंचायत। नेक्स्ट, किस अनुच्छेद के तहत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस। नेक्स्ट, राजस्थान के लोकायुक्त के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, न्यायमूर्ति I D द्वारा राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त थे, सही है। लोकायुक्त व्यवसाय के शामिल व्यवसाय में शामिल नहीं हो सकता, यह भी सही है। और वह संसद या विधानसभा या संसद या विधानसभा का सदस्य होना चाहिए, ये गलत है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर एक और दो सही है। नेक्स्ट, राजस्थान में राज राजस्थान में राज्यपाल का पद राजप्रमुख का उत्तरवर्ती है। तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को जब वृहद राजस्थान राज्य का गठन किया गया तब राजप्रमुख किसे बनाया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा सवाई मानसिंह को। नेक्स्ट, R S C R C यानी राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली समिति की अनुशंसा पर राज्यपाल द्वारा। नेक्स्ट, राजस्थान के राज्यपाल से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, सही है। उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, ये भी सही है। उसमें लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता होनी चाहिए, ये गलत है। वह एक से अधिक राज्यों के राज्यपाल हो सकता है, ये भी सही है। इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा एक, दो और चार सही है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल के कार्यकाल से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ छप्पन।
नेक्स्ट, राजस्थान उच्च न्यायालय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा जोधपुर में। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा सी एम डी कोरानी। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति एक उच्च स्तरीय समिति की संस्तुति पर राज्यपाल द्वारा की जाती है। इस समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित व्यक्तियों पर विचार करें। पहला है राजस्थान में लोकायुक्त संस्था का संस्था को वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में स्थापित किया गया, सही है। न्यायमूर्ति I D द्वारा राजस्थान राज्य के प्रथम लोकायुक्त थे, ये भी सही है। इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा, दोनों कथन सही हैं। नेक्स्ट, राजस्थान के राज्यपाल, राजस्थान के वे राज्यपाल जिनका कार्यकाल के दौरान निधन हुआ था, तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, यानी एन के सिंह का भी, श्रीमती प्रभा राव का भी, निर्मल चंद जैन का भी और दरबारा सिंह का भी। नेक्स्ट, राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को किसके द्वारा निलंबित किया जा सकता है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा राजस्थान के राज्यपाल द्वारा। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौवन। नेक्स्ट, राजस्थान उच्च न्यायालय की पी न्यायालय की पीठ एंड बेंच निम्न में से कहाँ स्थित है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से जाएगा जयपुर में। नेक्स्ट, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा राज्यपाल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे हैं? तो न्यायमूर्ति एन के जैन रहे हैं, न्यायमूर्ति एस सगीर अहमद ये भी रहे हैं, न्यायमूर्ति कांता भटनागर ये भी रहे हैं, लेकिन प्रेमचंद जैन नहीं रहे। नेक्स्ट, किसी राज्य के राज्यपाल यानी गवर्नर के बारे में कथनों पर विचार करें। कथन है कि उनको भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा नियुक्त करते हैं, ये गलत है क्योंकि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। वे राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार पद पर रहते हैं, ये सही है। उनके राज्य की कार्य उन उनमें राज्य की कार्यकारी शक्तियाँ निहित हैं, ये भी सही है। और सामान्यतः वे पाँच वर्ष के लिए पद पर रहते हैं, ये भी सही है। नेक्स्ट, राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में निम्नलिखित कथनों को विचार कीजिए और सही निर्णय का चुनाव कीजिए। कथन एक है, राज्य की पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के चुनाव के लिए निर्वाचन सूची तैयार करता है, ये भी सही है। और पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के चुनाव की चुनाव को संपन्न कराता है, ये भी सही है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक और दो सही हैं। नेक्स्ट, राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा सर एस के घोष। राजस्थान के वर्तमान लोकायुक्त कौन है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी से जाएगा प्रताप कृष्ण लोहरा। नेक्स्ट, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों के उच्च न्यायालयों के मूल अधिकारों के परिवर्तन का अधिकार देता है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से जाएगा अनुच्छेद दो सौ छब्बीस।
भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के विधान परिषदों की संरचना का उल्लेख है? तो उसका ऑप्शन नंबर बीस हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। तो ग्राम पंचायत का गठन अनुच्छेद 140 में और समान नागरिक संहिता एक में और कृषि एवं पशुपालन अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस अड़तालीस में और न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण अनुच्छेद पचास में। हिसाब से ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे। निम्नलिखित में से कौन पद कौन पद ग्रहण करने से पूर्व राजस्थान के राज्यपाल के समक्ष पद पर शपथ लेता है? तो इसका ऑप्शन नंबर यानी राजस्थान के राज, राजस्थान राज्य के मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और राजस्थान के लोकायुक्त, ये दोनों, ए और बी दोनों। नेक्स्ट, राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में अविलंबनीय मामलों में निम्नांकित में से कौन अध्यक्ष की ओर से विधेयक को प्रमाणित कर सकता है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से जाएगा विधानसभा का सचिव।